हेलो एवरीवन, इस वीडियो में designer blouse की कटिंग और स्टिचिंग करूंगी। तो लाइनिंग और मेन फैब्रिक दोनों ही लिया है वन मीटर। कटिंग हमें लाइनिंग फैब्रिक पर करनी है। फैब्रिक को टू फोल्ड में रखते हुए नीचे से सीधी लाइन ड्रॉ करके कपड़े को सीधा कर लिया है। blouse की टोटल लेंथ है fourteen inch, one inch margin का प्लस करके फिफ्टीन इंच पर मार्क करना है। स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करनी है और यहाँ से हमें शोल्डर के लिए मार्किंग करनी है। तो यहाँ हमें थर्टी एट साइज़ में शोल्डर का हाफ लेना है। शोल्डर है फोर्टीन इंच, उसका हाफ सेवन, सेवन में से one point five inch minus करते हुए फाइव पॉइंट फाइव इंच पर मार्क करना है शोल्डर के लिए। आर्म होल लेना है six inch, straight line draw कर लेंगे। यहाँ से हमें चेस्ट का फोर्थ पार्ट लेना है। तो चेस्ट है थर्टी एट, थर्टी एट का fourth part nine point five inch पर मार्क करना है। टू इंच लेना है एक्स्ट्रा मार्जिन। वेस्ट का मेजरमेंट लेना है। वेस्ट है thirty two, fourth part eight inch पर मार्क करेंगे। One inch back tucks, two inch extra margin का लेते हुए साइड पर लाइन ड्रॉ कर लेनी है। वन इंच पर आर्म होल का शेप देना है। सेंटर पर four inch four point five inch पर मार्क करना है। लेंथ के लिए भी मार्किंग करेंगे फोर पॉइंट फाइव इंच पर। लाइन ड्रॉ करेंगे। सेंटर लाइन से हाफ हाफ इंच लेना है दोनों ही साइड। बैक टक्स की मार्किंग करनी है। डीप नेक है तो देखिए वेस्ट साइड पर हाफ इंच पर मार्किंग करनी है और इसे हमें टक से मिलाना है। नेक की विड्थ के लिए मार्किंग करनी है two point two five inch पर और लेंथ के लिए मार्क करेंगे इलेवन इंच पर। नीचे की साइड पर विड्थ को थ्री इंच रखना है और लाइन ड्रॉ कर लेनी है दोनों ही साइड से। अब हमें यहाँ पर राउंड नेक का शेप देना है। आप चाहें तो कोई और शेप भी दे सकते हैं। पार्ट को कट कर लेना है यहाँ से। नेक की कटिंग और वेस्ट साइड पर कटिंग हम बाद में करेंगे, फ्रंट पार्ट पर मार्किंग के बाद। फैब्रिक को टू फोल्ड में रखना है। फ्रंट पार्ट को कट करना है तो नीचे से सीधी लाइन ड्रॉ करेंगे कपड़े को सीधा करने के लिए। फ्रंट पार्ट पर हमें हाफ इंच लेंथ को बढ़ाकर कट करना है तो हाफ हाफ इंच पर मार्क करेंगे। नीचे की साइड पर लाइन ड्रॉ कर लेंगे। सेंटर पर हमें आई और हुक की पट्टी का मार्जिन लेना है जीरो पॉइंट थ्री इंच। दोनों ही लाइन के ऊपर ओवरलैप करना है बैक पार्ट को। बैक पार्ट के according as it is marking लेनी है। बैक पार्ट को हटाना है और यहाँ पर हमें टू इंच एक्स्ट्रा लेना है प्रिंसेस कट पार्ट के लिए। आर्म होल की साइड पर zero point seven five inch लेते हुए लाइन ड्रॉ कर लेंगे साइड पर।
मार्किंग को मिलाते हुए लाइन ड्रॉ करेंगे और साइड का एक्स्ट्रा फैब्रिक कट कर लेंगे। प्रिंसेस कट पार्ट के लिए मार्किंग करनी है। आई ओवर की पट्टी का मार्जिन छोड़ते हुए मार्किंग लेनी है थ्री पॉइंट फाइव इंच पर। ऊपर शोल्डर से टक्स पॉइंट लेना है टेन पॉइंट फाइव इंच पर। टक्स पॉइंट पर विड्थ देखिए यहाँ पर फोर इंच पर मार्किंग लेनी है और दोनों ही मार्किंग को मिलाते हुए लाइन ड्रॉ करेंगे। टक्स को मिलाएंगे आर्म होल से। अब हमें टक्स की विड्थ के लिए मार्किंग करनी है टू इंच पर। princess cut का शेप देना है। अब हमें साइड से दोनों ही पार्ट को बराबर कर लेना है। तो पहले बैक पार्ट पर जो नीचे की साइड पर मार्किंग करी थी उसे कट करेंगे और साइड से दोनों ही पार्ट को ऊपर नीचे रखेंगे। फ्रंट पार्ट पर मार्किंग लेनी है बैक पार्ट के अकॉर्डिंग। इसे हमें टक से मिलाकर पार्ट को कट करना है। तो दोनों ही पार्ट को ऊपर नीचे रखेंगे और यहाँ पर हमें नेक को डाउन कर लेना है। Two point two five inch तक नेक को डाउन करेंगे। शोल्डर डाउन नहीं करना है, नेक को डाउन करेंगे। और अब हमें पार्ट को कट कर लेना है। यहाँ से सबसे पहले प्रिंसेस कट पार्ट को कट करेंगे। दोनों ही फ्रंट के पार्ट हैं तो अब हमें नेक की विड्थ के लिए मार्किंग करनी है two point two five inch पर और लेंथ लेंगे सिक्स पॉइंट फाइव इंच। नीचे की साइड पर विड्थ लेनी है two point seven five inch. दोनों ही साइड से लाइन ड्रॉ कर लेंगे और यहाँ पे हमें कर्व भी शेप ड्रॉ कर लेना है। कटिंग हमें बाद में करनी है। फ्रंट पार्ट की कटिंग हो गई है। अब हमें बैक आर्म होल को मेजर करना है स्लीव कटिंग के लिए। तो सबसे पहले हमें हाफ इंच स्टिचिंग का छोड़ना है शोल्डर पर और बैक आर्म होल को मेजर करेंगे। तो ये आ रहा है nine point seven five inch. तो फैब्रिक को फोर फोल्ड करना है nine point seven five inch पर। यहाँ पर मैंने टेन इंच पर फोर फोल्ड किया है। यहाँ पर जहाँ पर फैब्रिक नहीं है वहाँ पर भी मार्किंग ली है विड्थ में। लाइन ड्रॉ करेंगे। अब हमें स्लीव की लेंथ के लिए मार्किंग करनी है। स्लीव की लेंथ है seven inch, one inch plus करेंगे तो एट इंच पर मार्क करना है। यहाँ से भी मार्किंग लेनी है एट इंच पर, लाइन ड्रॉ कर लेनी है। और ओपन साइड से हमें three point five inch down mark करते हुए स्लीव का शेप देना है।
स्लीव राउंड लेना है सिक्स इंच, टू इंच लेना है एक्स्ट्रा मार्जिन। इसे हमें देखिए आर्मोल से मिलाना है और यहाँ से स्लीव को कट कर लेना है। स्लीव को ओपन करेंगे, हाफ इंच अंदर से फ्रंट आर्मोल को कट करेंगे। तो स्लीव की कटिंग कर ली है। अब हमें सारे पार्ट की कटिंग मेन फैब्रिक पर करनी है। फैब्रिक को टू फोल्ड में रखना है और इस तरीके से सारे पार्ट को सेट कर लेना है और उसके बाद हमें कटिंग करनी है। तो कटिंग हो गई है, अब हमें स्टिचिंग करनी है। princess cut पार्ट को स्टिच करेंगे तो पार्ट को रॉन्ग साइड पर रखना है, उसके ऊपर लाइनिंग पार्ट को रखते हुए चारों ही साइड से स्टिच लगानी है। लाइनिंग और मेन फैब्रिक को स्टिच करना है। साइड का एक्स्ट्रा फैब्रिक कट कर लेना है। नेक की कटिंग करनी है, मार्किंग के ऊपर से ही कटिंग करेंगे और सेंटर से भी हमें पार्ट को कट कर लेना है। मेन फैब्रिक और लाइनिंग फैब्रिक दोनों पर ही कट कर लेंगे। अब हमें नेक की साइड पर पाइपिंग बनानी है, डोरी पाइपिंग बनानी है। तो देखिए यहाँ पर मैंने सिल्वर कलर का फैब्रिक लिया है, क्रॉस में पट्टी ड्रॉ करनी है टू टू इंच की लाइन ड्रॉ करेंगे और इसे यहाँ यहाँ से हमें कट कर लेना है। ये ध्यान रखना है कि दोनों ही साइड से एक ही साइड को क्रॉस में कट करना है। पट्टी को ज्वाइंट करना है तो इस तरीके से ऊपर नीचे रखेंगे और यहाँ से पट्टी को ज्वाइंट कर लेंगे। एक्स्ट्रा मार्जिन को फैलाते हुए अब हमें यहाँ पर डोरी पाइपिंग बनानी है। डोरी को अंदर की साइड पर रखते हुए हाफ इंच फैब्रिक को फोल्ड करना है और बिल्कुल पास से सिलाई लगानी है डोरी के। नीचे की साइड पर फैब्रिक को पकड़ना है, ऊपर से हल्का सा खींचते हुए स्टिच लगानी है तो बहुत ही फिनिशिंग से डोरी पाइपिंग कंप्लीट हो जाएगी। तो देखिए इसे बनाना बहुत ही आसान है। अब हमें इसे पार्ट पर स्टिच करना है तो दोनों ही पार्ट को, मेन पार्ट को राइट साइड पर रखना है। देखिए यहाँ पर मैंने पार्ट को राइट साइड पर रखा है, उसके ऊपर लाइनिंग पार्ट को रखते हुए अब हमें एक साइड के पार्ट को स्टिच करना है। लाइनिंग पार्ट को इस तरीके से पलट लिया है और अब हमें यहाँ पर इनविजिबल पाइपिंग बनानी है। तो डोरी पाइपिंग को इस तरीके से रखना है, नीचे की साइड पर चेक करते रहना है कि हाफ इंच का मार्जिन ही कवर हो। एक्स्ट्रा डोरी पाइपिंग को कट करेंगे, इस तरीके से पलट लेंगे लाइनिंग पार्ट को और साइड से पट्टी का जो एक्स्ट्रा मार्जिन है उसे कट कर लेंगे। अब हमें जिस तरीके से पहले रखा था उसी तरीके से रखना है। मेन पार्ट को राइट साइड पर, उसके ऊपर लाइनिंग पार्ट को रखते हुए यहाँ पर हमें स्टिच लगानी है, तो जो स्टिच हमने डोरी पाइपिंग को स्टिच करते हुए लगाई है उसी के ऊपर से लगानी है। यहाँ पर स्टिचिंग दिख रही है, उसी के ऊपर से स्टिच करना है और पूरे ही नेक पर कट लगाना है। इससे राइट साइड पर जो डोरी पाइपिंग है वो अच्छे से सेट हो जाएगी नेक के अकॉर्डिंग। अब हमें इस तरीके से राइट साइड पर पार्ट को पलट लेना है। पलटते हुए यहाँ पर हमें कॉर्नर की स्टिचिंग लगानी है। डोरी पाइपिंग के बिल्कुल पास से सिलाई लगानी है, बिल्कुल भी गैप नहीं रखना है स्टिचिंग में। और ये भी ध्यान रखना है कि डोरी पाइपिंग के ऊपर स्टिच ना आए। साइड से भी लाइनिंग और मेन फैब्रिक को अटैच कर लेंगे। साइड का एक्स्ट्रा फैब्रिक कट कर लेंगे। दोनों ही पार्ट इसी तरीके से कंप्लीट करना है। सेंटर पार्ट पर princess cut पार्ट को स्टिच करना है, तो वेस्ट की साइड से हमें स्टिचिंग लगानी है। हाफ इंच का मार्जिन लेते हुए दोनों ही पार्ट को स्टिच करेंगे। इसी तरीके से दूसरा पार्ट भी कंप्लीट करना है। अब हमें आई और हुक की पट्टी बनानी है, तो आप अपनी पसंद से किसी भी साइड I और हुक की पट्टी बना सकते हैं। तो सबसे पहले हमें बनानी है आई की पट्टी। पट्टी की विड्थ है two point five inch. Lining fabric भी लिया है टू पॉइंट फाइव इंच का और साइड से और ऊपर की साइड से स्टिच भी लगा ली है। इस तरीके से सेंटर से पट्टी को फोल्ड करेंगे और यहाँ से हमें स्टिच लगानी है ऊपर की साइड से। उसके बाद साइड से हमें स्टिच लगानी है पट्टी के ऊपर। अब हमें बनानी है हुक की पट्टी। पट्टी की विड्थ है टू इंच। फोल्ड करते हुए वन फुट के गैप से स्टिच करेंगे पूरे ही सेंटर पार्ट पर। नेक की साइड पर पट्टी को फोल्ड करते हुए स्टिच करना है। पट्टी को ओपन करेंगे, एक स्टिच और लगा लेनी है पट्टी के ऊपर से। और यहाँ पर हमें पूरी पट्टी को रॉन्ग साइड टर्न करना है और वन फुट के गैप से देखिए एक स्टिच और लगानी है पट्टी के ऊपर से। तो आई और हुक की पट्टी कंप्लीट हो गई है। दोनों ही पार्ट को ऊपर नीचे रखेंगे और नीचे की साइड से पार्ट को बराबर कर लेना है। अब हमें लगानी है कमर पट्टी। सेंटर से पट्टी को फोल्ड करेंगे और वन फुट के गैप से स्टिच करेंगे पूरी ही वेस्ट पर। तो यहाँ पर पट्टी की विड्थ जो है वन पॉइंट फाइव इंच है। एक्स्ट्रा पट्टी कट करेंगे। पट्टी को ओपन करते हुए एक स्टिच और कर लेनी है पट्टी के ऊपर। पूरी पट्टी को फोल्ड करेंगे और रॉन्ग साइड टर्न करते हुए एक स्टिच और करेंगे पट्टी के ऊपर से।
अब हमें आर्म होल पर कटिंग करनी है, तो हाफ इंच अंदर से मार्क करेंगे और फ्रंट आर्म होल को कट करेंगे। तो यहाँ पर मैंने ड्रॉ करके कट किया है, आप चाहें तो बिना ड्रॉ किए ही कट कर सकते हैं। यहाँ से स्टिच ओपन है तो स्टिच करेंगे और इसी तरीके से दूसरे साइड के पार्ट पर भी कमर पट्टी और आर्म होल की कटिंग कर लेनी है। फ्रंट पार्ट कंप्लीट हो गया है। बैक पार्ट की स्टिचिंग करनी है तो सबसे पहले नेक को कट करेंगे, लाइनिंग और मेन फैब्रिक दोनों पर ही। और यहाँ पर भी हमें इनविजिबल पाइपिंग लगानी है लाइनिंग पार्ट के ऊपर। इस तरीके से पाइपिंग को रखेंगे और नीचे की साइड से हाफ इंच मार्जिन लेते हुए पूरे ही नेक पर डोरी पाइपिंग को स्टिच करना है। तो यहाँ पर हमें ध्यान रखना है कि डोरी पाइपिंग के बिल्कुल पास से ही सिलाई लगानी है और नीचे की साइड पर वन फुट का ही मार्जिन कवर करना है स्टिचिंग में। अब हमें इस तरीके से पार्ट को पलट कर जो डोरी पाइपिंग का एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसे कट कर लेना है। मेन पार्ट को राइट साइड पर रखना है, उसके ऊपर लाइनिंग पार्ट को रॉन्ग साइड पर रखना है। और रॉन्ग साइड पर रखने के बाद जो स्टिच दिख रही है उसी के ऊपर से हमें स्टिच लगानी है। तो सबसे पहले हमें नेक को पिनअप कर लेना है अच्छे से, उसके बाद हमें स्टिच लगानी है। पूरे नेक पर स्टिच लगाने के बाद देखिए यहाँ पर रॉन्ग साइड से आप देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पर वन फुट का ही मार्जिन कवर लिया है, कवर किया है स्टिचिंग में। पूरे ही नेक पर कट लगाना है और इस तरीके से पार्ट को राइट साइड पर पलट लेना है। उसके बाद हमें यहाँ पर डोरी पाइपिंग के बिल्कुल पास से ही सिलाई लगानी है, कॉर्नर पर स्टिच लगानी है। तो नेक को कंप्लीट कर लिया है। साइड से भी स्टिच करेंगे। लाइनिंग और मेन फैब्रिक को अटैच करने के बाद साइड का एक्स्ट्रा फैब्रिक कट कर लेना है। टक्स लगाना है तो सबसे पहले हमें स्ट्रेट में स्टिच करना है, उसके बाद फोल्ड करते हुए मार्किंग के ऊपर से स्टिच लगानी है।
दोनों ही टक्स इसी तरीके से कंप्लीट करेंगे। वेस्ट पर पट्टी लगानी है जिस तरीके से हमने फ्रंट पार्ट पर लगाई है। पट्टी की विड्थ यहाँ पर ली है one point five inch. One foot के गैप से स्टिच करेंगे। पट्टी को ओपन करते हुए एक स्टिच और कर लेनी है पट्टी के ऊपर से। पट्टी को रॉन्ग साइड टर्न करना है और एक स्टिच और कर लेनी है पट्टी के ऊपर। बैक पार्ट कंप्लीट हो गया है। अब हमें शोल्डर स्टिच करना है। दोनों ही पार्ट को ऊपर नीचे रखते हुए शोल्डर को स्टिच करेंगे और राइट साइड पर भी एक स्टिच लगा लेनी है शोल्डर के ऊपर। शोल्डर्स को बराबर करेंगे, दोनों ही शोल्डर को बराबर कर लेंगे और बैक पार्ट की सेंटर मार्किंग लेनी है। सेंटर से मार्क करेंगे और सेंटर पर रखना है फ्रंट पार्ट को। सेंटर से सेंटर मिलाते हुए ओपन अप करेंगे और साइड से दोनों ही पार्ट को बराबर कर लेना है। फ्रंट और बैक दोनों ही पार्ट को बराबर करेंगे। जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसे कट कर लेंगे। आर्म होल की साइड पर भी चेक कर लेना है, अगर एक्स्ट्रा फैब्रिक है तो उसे बराबर कर लेंगे। यहाँ पर स्टिच ओपन है तो सबसे पहले हमें स्टिच लगानी है। देखिए ये है स्लीव डिज़ाइन। तो ये वीडियो बहुत ही लॉन्ग हो रही थी, इसलिए मैंने स्लीव डिज़ाइन की वीडियो इसमें ऐड नहीं करी है। इसकी वीडियो मैं नेक्स्ट वीडियो में अपलोड करूँगी। तो स्लीव की सेंटर मार्किंग लेनी है, सेंटर पर मार्क करेंगे और ऊपर शोल्डर से स्लीव को स्टिच करेंगे। हाफ इंच का मार्जिन कवर करते हुए पूरी स्लीव राउंड पर स्लीव को स्टिच कर लेना है। यहाँ पर फ्रंट आर्म होल पर जो कट होता है उसे देखते हुए ही फ्रंट आर्म होल पर जो कट किया था उसे हमें फ्रंट पार्ट पर ही स्टिच करना है। इसी तरीके से सेंटर से दूसरी साइड भी स्लीव को स्टिच करेंगे। दोनों ही स्लीव इसी तरीके से स्टिच कर लेना है। पार्ट को राइट साइड पर रखना है और साइड पर हमें वन फुट का मार्जिन लेते हुए स्टिच लगानी है। एक्स्ट्रा फैब्रिक कट कर लेना है।
पार्ट को रॉन्ग साइड टर्न करना है और एक स्टिच रॉन्ग साइड पर भी कर लेनी है वन फुट के गैप से, और यही स्टिच हमें दूसरी साइड भी लगानी है। देखिए इस तरीके से। अब हमें सेंटर से चेस्ट का फोर्थ पार्ट लेना है। चेस्ट है thirty eight, fourth part nine point five inch. Waist का मेजरमेंट लेना है। वेस्ट है thirty two, fourth part eight inch पर मार्क करते हुए लाइन ड्रॉ करेंगे। स्लीव राउंड लेना है सिक्स इंच। लाइन ड्रॉ करने के बाद यही मार्किंग हमें दूसरी साइड भी लेनी है और अब हमें फिटिंग लगानी है। तो इस तरीके से designer blouse कंप्लीट हो गया है बनकर। तो अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक और शेयर करें, और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। Thank you.